Hello guys, welcome to our YouTube channel ANP INFORMATION WORLD। तो दोस्तों आज हमने एक नई वीडियो के साथ आए हैं और एक नई इन्फॉर्मेशन के साथ। दोस्तों तो आपका अपना channel ANP INFORMATION WORLD कुछ नया वैकेंसीज के बारे में बात करने जा रहे हैं। तो दोस्तों इसे गौर से देखिए और जो लोग हमारे चैनल पे नए हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन को प्रेस कर दे ताकि हमारी जितनी भी नोटिफिकेशन, जितनी भी वीडियोज़ आए तो आपको नोटिफिकेशन के माध्यम से आपको पता चल जाए। और इस वीडियो को जैसे ज़्यादा लोगों तक शेयर करें, सब्सक्राइब करें और लाइक करें। तो दोस्तों अब हम चलते हैं मेन मैटर पे। तो दोस्तों SSC chsl की एग्ज़ाम होने वाली है, तो इसकी कुछ वैकेंसीज आई है जो कि टेन प्लस टू लेवल पे है। तो मैं बता देता हूँ कि ये जो आपकी एसएससी है, जी दोस्तों, ये जो आपकी एग्ज़ाम है वो टेन प्लस टू एग्ज़ाम 2024, इसमें टोटल पोस्ट है 3712, यानी कि 3712। तो दोस्तों इसके बारे में मैं और बताना चाहूँगा। तो सबसे पहले मैं बता देता हूँ इसमें किस, कितनी कितनी पोस्टें आई है। तो सबसे पहले मैं बता देता हूँ जो पोस्ट है वो पहला है लोअर डिवीज़न क्लर्क LDC और जूनियर सेक्रेटरी असिस्टेंट JSA। तो आपको बता दूं, और जो है तीसरा है आपका पोस्टल असिस्टेंट यानी PA, PA sorting assistant भी जिसको बोला जाता है। और तीसरा पोस्ट है डाटा एंट्री ऑपरेटर्स, यानी कि टोटल यहाँ पे तीन पोस्ट के बारे में बताया गया है। और जो क्वालिफिकेशन है वो सिर्फ और सिर्फ टेन प्लस टू इंटरमीडिएट है। आपको टेन प्लस टू कहीं से भी पास होना, रिकॉग्नाइज्ड बोर्ड इन इंडिया, आप अदरवाइज सीबीएसई से भी कर सकते हैं, I S, I S C C से भी कर सकते हैं, और तीसरा और स्टेट बोर्ड भी चलेगा। तो आप कहीं से भी मान्यता प्राप्त टेन प्लस टू बोर्ड के एग्ज़ाम में आप सफल हुए हैं वो आपका चलेगा। तो उसके बारे में मैं बताता हूँ। और जो एज लिमिट है वो यहाँ पे है एटीन ईयर्स। नॉर्मल जो एज रखी गई है वो अट्ठारह साल है और जो मैक्सिमम एज है ये ट्वेंटी सेवन ईयर्स है। और इसके बारे में मैं और बता देता हूँ, कुछ डेट्स हैं, इंपॉर्टेंट डेट्स है तो मैं बता देता हूँ। जो एप्लीकेशन बिगिंस होगा वो आठ अप्रैल से बिगिन हो जाएगा, यानी आठ अप्रैल से स्टार्ट हो जाएगा। और लास्ट डेट फॉर रजिस्ट्रेशन वो आपका सात, सात मई में हो जाएगा। सात मई में वो ग्यारह बजे रात तक आप इसको फिल कर सकते हैं। और जो डेट है, जो पेमेंट की डेट है वो अगले दिन यानी आठ मई तक रहेगी। और जो करेक्शन की डेट एक दी जा-, दी जाएगी वो दस से ग्यारह मई के बीच में आपको प्रोवाइड कर दी जाएगी। और जो online exam date paper one, paper one इस ये दो पेपर, ये दो पार्ट में एग्ज़ाम होता है दोस्तों। पहला पार्ट का आपका एग्ज़ाम जून से जुलाई के बीच में हो जाएगा, यानी कि दो हज़ार चौबीस के जून और जुलाई के बीच में। और उसके बाद पेपर टू कंडक्ट होगा एज पर शेड्यूल, और वो भी Paper two, paper one complete हो जाने के बाद जो लोग पास हो जाएंगे उनके लिए पेपर टू होगी। तो दोस्तों पेपर टू भी होगा, वो आपको नोटिफाई, नोटिफिकेशन के माध्यम से पता चल जाएगी। अब मैं फ़ी की बात करूँगा तो बता देता हूँ, जो जी ओ आर, ओ बी सी और ई डब्ल्यू से बिलोंग करते हैं उनको सौ रुपये लगेगा, हंड्रेड रुपीज़। और जो एस सी, एस टी और फिज़िकल हैंडीकैप्ड है उनको ज़ीरो रुपीज़, यानी कि कोई, कोई फ़ी उनको नहीं लगेगा। और ऑल कैटेगरी फीमेल यानी कि महिला के लिए पूरा ही पूरा फ़ी माफ़ है। तो उसके बाद आप यहाँ देख सकते हैं मैं कुछ SYLLABUS है, तो दोस्तों SYLLABUS भी आपके सामने डिस्कस कर ही देता हूँ ताकि आप भी क्लियर हो जाए। देखिए दोस्तों, तो पहला जो है टायर वन, यानी कि मैंने आपको ऑलरेडी बता दी कि दो टायर दो चरण में एग्ज़ाम होगा। तो पहला चरण की मैं बात करता हूँ, पहले चरण में आपको चार पार्ट दिए जाएंगे। पहले चरण में आपको चार पार्ट दिए जाएंगे। तो जो चार पार्ट जो दिए जाएंगे तो उसमें आपको सबसे पहले इंग्लिश लैंग्वेज यानी कि बेसिक इंग्लिश लैंग्वेज आपको कंपलसरी होना है, और जनरल इंटेलिजेंसी होना है, उसके बाद quantitative aptitude, basic arithmetic skill यानी और जनरल अवेयरनेस। तो दोस्तों क्वेश्चन जो आएंगे वो पच्चीस, पच्चीस क्वेश्चन ही पूछे जाएंगे, लेकिन जो उसकी मार्क्स आपको दी जाएगी वो फिफ्टी दी जाएगी, यानी कि पच्चीस का डबल मार्क्स आपको मिलेगा, यानी कि एक क्वेश्चन पे दो मार्क्स फिटेड है। तो यहाँ पे और जो आपको टाइम दिया जाएगा वो आप देख रहे हैं वो सिक्सटी मिनट ही दी जाएगी, अस्सी साठ यानी एक घंटे का समय ही आपको मिलेगा। लेकिन जो एटी मिनट्स आप यहाँ देख रहे हैं मिनट्स फॉर एलिजिबल कैंडिडेट्स, यानी कि जो, जो लोग फिजिकल हैंडीकैप से बिलोंग करते हैं या, आ, दूर दृष्टि या फिर, आ, दृष्टिकोण के हिसाब से जिनकी मतलब आँखों का थोड़ा सा दिक्कत है या फिर जो फिज़िकल हैंडीकैप थे उनको अस्सी मिनट दी जाएगी। उसके बाद मैं आपके साथ डिस्कस कर देता हूँ टायर टू यानी कि सेकेंड टायर। सेकेंड टायर में मैं सबसे पहले बता देता हूँ कि यहाँ पे आपको सेशन वन यानी दो सेशन में एग्ज़ाम होगी। तो सेशन वन में जो एग्ज़ाम होगी वो दो घंटे पंद्रह मिनट की एग्ज़ाम होगी। तो उसमें आपसे क्या-क्या पूछा जाएगा आप यहाँ देखते, यहाँ पे भी देख सकते हैं। सेशन वन में भी आपका सेक्शन वन है, सेक्शन वन जिसमें मॉड्यूल मैथमेटिकल एबिलिटीज़ पूछी जाएगी और रीजनिंग, यानी कि सेक्शन वन में आपसे सिर्फ दो ही दो ही दो पैटर्न होगा, एक मैथमेटिकल एबिलिटीज़ और रीजनिंग एंड इंटर और जनरल इंटेलिजेंसी, जिसमें क्वेश्चन होगी नंबर ऑफ क्वेश्चंस तीस मार्क्स की होगी और जो टोटल और जो मैथ्स की जो क्वेश्चन होगी वो थर्टी होगी और रीजनिंग और इंटेलिजेंसी आपकी थर्टी, यानी कि टोटल सिक्सटी, टोटल सिक्सटी। और जो मार्क्स होगी वो तीन से मल्टीप्लाइड होगी, यानी कि एक क्वेश्चन पे तीन मार्क्स को रखा गया। यहाँ पे देख सकते हैं one hour, one hour for each section, आपके लिए एक एक यानी एक घंटा, यानी कि मॉड्यूल एक सेक्शन में एक घंटा for each section one hours.
और उसके फिर जो दूसरा सेक्शन है, दूसरा सेक्शन आपका है तो उसमें आपको मॉड्यूल वन के तहत English and English and language और कॉम्प्रिहेंशन पूछा जाएगा और मॉड्यूल टू में जनरल अवेयरनेस यानी कि जीए। तो English and language and comprehension में फोर्टी क्वेश्चंस आपको पूछी जाएगी और जो जनरल अवेयरनेस है उसमें बीस मार्क्स पूछी जाएगी, तो टोटल हो जाएगा सिक्सटी। इसकी भी हर एक क्वेश्चन की भी तीन मार्क्स है, यानी कि sixty into three one eighty. यहाँ पे आप देख सकते हैं एक चीज़, twenty minutes for the candidates eligible for scribe as per para seven seven point one, seven point two and seven point three, यानी कि कुछ शर्तें हैं तो उनके हिसाब से अगर जो आते हैं जो कैंडिडेट तो उनको बीस मिनट एक्स्ट्रा दी जाएगी हर एक सेक्शन के लिए। तो इस सेक्शन के लिए भी आपको यानी कि सेक्शन वन के लिए एक घंटा और सेक्शन टू के लिए दो घंटा, एक घंटा, तो आपको टोटल दो घंटा हो गया। उसके बाद फिर है क्या सेक्शन थ्री, सेक्शन थ्री है तो सेक्शन थ्री में आप देख रहे हैं यहाँ पे कंप्यूटर नॉलेज मॉड्यूल, जिसमें आपको पंद्रह क्वेश्चन पूछी जाएगी और सेम चीज़ है, एक क्वेश्चन की तीन मार्क्स रखी गई, पंद्रह तिया पैंतालीस। और यहाँ पे देख सकते हैं फिफ्टीन मिनट्स, ठीक है, इसमें आपको मात्र पंद्रह मिनट दी जाएगी, यानी सेक्शन थ्री में आपको पंद्रह मिनट दी जाएगी। लेकिन जो सेवन पॉइंट वन, सेवन पॉइंट टू और सेवन पॉइंट थ्री से बिलोंग करते हैं, जो उनकी शर्त पूरी करते हैं, उनको बीस मिनट दी जाएगी। अब मैं बात करता हूँ सेशन टू, यानी कि एक ही पार्ट, यानी दो एक ही, यानी कि आपका जो है टायर टू, टायर टू में दो सेशन, एक सेशन के बारे में मैंने ऑलरेडी आपसे डिस्कस कर ली है। तो दूसरा सेशन क्या है, दूसरा सेशन क्या है, section third, section third skill test typing test module. तो इसमें आपको देख रहे हैं पार्ट वन, इसमें तीन तीन पार्ट है आपका, मैं बता रहा हूँ। पार्ट वन में आपका स्किल टेस्ट ऑफ डीईओ यानी कि डेटा एंट्री ऑपरेटर्स की स्किल टेस्ट ली जाएगी और मिनिस्ट in department in department ministry mention at para eight point one, जिसके लिए आपको पंद्रह मिनट दी जाएगी, लेकिन बीस मिनट उनको दी जाएगी जो seven point one, seven point two और सेवन पॉइंट थ्री से बिलोंग करते हैं। और दूसरा हो गया आपका पार्ट बी, पार्ट बी में भी स्किल टेस्ट ही आपसे ली जाएगी for the data entry operators except in department ministry mentioned at para eight point one, और इसके लिए भी सेम आपको फिफ्टीन मिनट्स दी जाएगी, लेकिन ट्वेंटी मिनट्स उनको एक्स्ट्रा दी जाएगी जो seven point one, seven point two और सेवन पॉइंट थ्री से बिलोंग करते हैं। उसके बाद फिर लास्ट है आपका पार्ट सी, यानी कि last typing test for LDC और जेएसए, तो जैसे हो गया जॉइंट सेक्रेटरी असिस्टेंट हो गया आपका, जिनके आ, उसके लिए आपको 10 मिनट का वक्त मिलेगा, 10 मिनट का समय मिलेगा, लेकिन 15 मिनट्स एक्स्ट्रा उनको मिलेगा जो 7.1, 7.2 और 7.3 से बिलोंग करते हैं। तो दोस्तों इसी के साथ मेरा वीडियो समाप्त होता है। तो आशा करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा और भी हमारी वीडियो जल्दी आपके आ, सामने आएगी दोस्तों। तो आने के लिए आ, हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लोग को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को बटन दबाना ज़रूर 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 ना भूलें, क्योंकि हमारी जितनी भी वीडियो आएगी उस आपको नोटिफिकेशन के माध्यम से पता चल जाए पता चल जाएगी। और दोस्तों एक ही और बात है कि हमारी इस वीडियो को जैसे ज़्यादा लोगों तक शेयर करें ताकि उनको भी पता चल जाए। तो दोस्तों इसी के साथ बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया। All the best for your exam.